नमस्कार, Lead India Publishers Association में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। कश्मीर से एक बड़ी खबर है। Kashmir High Court ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट को निर्देश दिया है कि कुकुरमुत्ता की तरह उगाए सोशल मीडिया न्यूज़ पोर्टल्स के खिलाफ कानून सम्मत एक्शन ले। ऐसा निर्देश हाईकोर्ट ने एक पीआईएल की सुनवाई के दौरान दिया, जिसमें पेटिशनर ने कहा था कि कश्मीर में बहुत सारे न्यूज़ पोर्टल्स आ गए हैं जिन पर किसी अथॉरिटी का कोई अंकुश नहीं है। ऐसे चैनल फेक न्यूज़ चलाने का काम करते हैं। पेटिशनर ने Kashmir news, Kashmir voice, Kashmir breaking news, news Kashmir 24/7, Kashmir business hub और बोल कश्मीर जैसे नामों को अपनी पिटीशन में एग्जाम्पल के तौर पर डाला था। पिटीशन में कहा गया कि कश्मीर में ऐसे सैकड़ों चैनल हैं जिनके ऊपर किसी भी तरह का कोई सर्विलांस नहीं है। इस याचिका में फेक न्यूज फैलाने का इन चैनल्स को कारक बताया गया। इस पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने निर्देश जारी किया कि पेटिशनर इससे संबंधित अथॉरिटीज में जा सकता है, इसीलिए वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी को उन्होंने निर्देशित कर दिया कि वो इस पर एक्शन ले। तो अब आप सोचेंगे कि आखिर इस पर एक्शन क्या होगा, कि क्या सारे न्यूज़ चैनल्स फेक की कैटेगरी में आ जाएंगे, क्या सभी बंद हो जाएंगे, और वो कानून क्या होगा जिसके अंडर में एक्शन लिया जाएगा। क्योंकि अभी तक तो कोई भी ऐसा निर्धारित कानून नहीं है जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को बताता हो कि ये news portal रजिस्टर्ड मीडिया है या फिर ये news portal सोशल मीडिया है या फिर ये news portal फेक है। फिर भी फेक की जो है आप परिभाषा एक तरीके से समझ सकते हैं, लेकिन कानून हो या ना हो, इस तरह की खबरें चिंता बढ़ाती हैं, क्योंकि फेक न्यूज़ वाकई देश के लिए एक जहर की तरह है। जहां तक मुझे लगता है कि ये एक स्वागत योग्य कदम है। अगर इस तरह के फेक चैनल्स चल रहे हैं तो उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, क्योंकि आज वाकई में बहुत सारे चैनल्स हैं जो फर्जी तौर पर न्यूज़ चला रहे हैं। आप MIB पर उन 22 चैनल्स की डिटेल्स देख सकते हैं जिन्हें भारत सरकार ने बैन किया था। इनमें से बहुत सारे चैनल्स तो ऐसे थे जो पाकिस्तान से प्रायोजित होकर चल रहे थे। तो इस तरह की चीज़ों पर कंट्रोल होना तो ज़रूरी है, लेकिन प्रश्न ऐसे में अब ये उठता है कि जो लोग सचमुच पत्रकारिता करना चाहते हैं वो क्या करें? जो किसी चैनल से निकाले गए पत्रकार हैं या फिर वो स्ट्रिंगर्स हैं जिन्होंने अच्छी से अच्छी स्टोरीज़ को चैनल्स पर भेजा, लेकिन चैनल्स ने उन्हें कभी चलाया नहीं, बल्कि उसके बदले में उन्होंने विज्ञापन के नाम पर उन्हें धन उगाही करने के लिए मजबूर किया। तब ऐसे में इस तरह के पत्रकारों ने चैनल्स को छोड़ा, अखबारों को छोड़ा और डिजिटल मीडिया का दामन थामा।
तो ऐसे में जहाँ तक मुझे याद है, मैंने हमेशा इस समस्या से निपटने के लिए समाधान बताने में पूरी ईमानदार कोशिश की है। मुझे बेहद संतोष और खुशी मिलती है जब ये पता चलता है कि लीड इंडिया द्वारा बताई गई प्रोसेस को फॉलो करके वो लोग अपने चैनल चला रहे हैं, अपने मीडिया हाउस चला रहे हैं और अच्छा काम कर रहे हैं। आप भी इस सही प्रोसेस को जान लीजिए, क्योंकि जब तक कि रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस MIB डिक्लेयर नहीं करता तब तक आपके हाथ में क्या टूल है, आप क्या करेंगे। आपको सबसे पहले MSME में अपने चैनल को रजिस्टर्ड करवाना चाहिए। वहाँ पर आप एक कंपनी के तौर पर बाकायदा सरकारी मिनिस्ट्री के साथ रजिस्टर्ड होंगे, उसका एक आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा और वहाँ पर काम करने के लिए आपको एक कैटेगरी भी मिलेगी जो है 63। उसके अंदर बाकायदा मेंशन है कि यहाँ पर रजिस्टर्ड लोग न्यूज़ सेवा प्रोवाइड कर सकते हैं। अब दूसरा स्टेप आपको ये लेना चाहिए कि आपको MIB को अपनी इंफॉर्मेशन ज़रूर देनी चाहिए। तीसरी बात, आप अपने चैनल पर जब अबाउट अस बनाते हैं तो अबाउट अस में आपका कोई डिस्क्रिप्शन नहीं होता, वहाँ पर कहीं पता नहीं चलता ये चैनल का मालिक कौन है, इसका उद्देश्य क्या है, और अगर मुझे इस चैनल के खिलाफ कुछ एक्शन लेना हो, इसकी खबर से कोई परेशानी हो, तो मैं किसको संपर्क करूँ। तो MIB ने IT rule 21 के तहत ये प्रोविज़न किया है कि आपको ये बताना होगा कि वो आखिर आपका ग्रेवियंस अफसर कौन है जो पब्लिक की ग्रेवियंसेस को डील करेगा। तो आप किसी एक आदमी को वहाँ अपॉइंट कर दीजिए या फिर आप खुद भी एडिटर होने के नाते अपना नाम, नंबर और ईमेल वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। तो ये MIB की इंस्ट्रक्शंस हैं जो मैंने आपको अभी बताई हैं। इनके ऊपर विस्तार से वीडियो देखने के लिए आप 25 फरवरी 2021 वाला वीडियो देखिएगा, जिसके अंदर ये MIB के रूल्स, IT rules 21 के बारे में बताया है। तो अगर आप भी सच्चे मन से, सही तरीके से और एक लीगल वे में जर्नलिज्म करना चाहते हैं तो आप इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। लेकिन फिर भी आप केवल एक न्यूज़ प्रोवाइडर ही होंगे, यानी आप न्यूज़ को दे पाएंगे। न्यूज़ को कवर करने का अधिकार अभी भी आपके पास नहीं है, राइट टू कवरेज आपके पास नहीं है। आप प्रेस आई कार्ड इशू नहीं कर सकते। अगर मान लीजिए ऐसी सिचुएशन है जैसे उपद्रव हो रहे हैं या फिर धारा 144 लगी हुई है, कहीं कर्फ्यू लगा है, तो आप वहाँ पर कवरेज नहीं कर सकते। इसके लिए आपको रजिस्टर्ड मीडिया ही बनना पड़ेगा। तो आप या तो अपना न्यूज़पेपर रजिस्टर्ड करवा सकते हैं, और अगर आप प्रिंट मीडिया में नहीं जाना चाहते तो आप लीड इंडिया के साथ मीडिया टाई अप कर सकते हैं। मीडिया टाई अप के थ्रू लीड इंडिया आपको ये राइट टू कवरेज का अधिकार देता है। इस पर भी हमने काफ़ी बार चर्चा की है। तो अगर आपको इसी तरह की चीज़ों से परेशानी हो रही है तो आप लीड इंडिया से बेहिचक संपर्क कर सकते हैं। आप हमारे हेल्पलाइन नंबर 9899744568 पर कॉल कर सकते हैं। अगर कॉल बिजी हो तो आप अपना व्हाट्सएप मैसेज छोड़ सकते हैं या हमें leadindiafranchise@gmail.com पर मेल कर सकते हैं। आप अपनी परेशानी, अपनी समस्याएं हमें ज़रूर शेयर कीजिएगा। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा। अच्छा लगे तो इसे LIKE कीजिए, Share कीजिए और Subscribe भी कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।